राज्य चुनाव आयोग ने पंचायत चुनाव की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं और राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह ने बताया कि एक चरण में पंचायत चुनाव हो सकते हैं। चुनाव आयोग ने सभी उपायुक्तों को चुनाव से पहले की तैयारियों को लेकर पत्र लिख दिया है। उन्होंने बताया कि जिला परिषद के सदस्यों, पंचायत समिति के सदस्यों और सरपंचों के चुनाव ईवीएम और पंचों के चुनाव बैलेट पेपर के माध्यम से कराए जाएँगे। उन्होंने बताया कि अधिकारियों की बुलाई गई बैठक में चुनाव से संबंधित मटेरियल और बैलेट पेपर प्रिंट करने को लेकर चर्चा की गई है। बैठक में अधिकारियों को क्या कुछ निर्देश दिए गए हैं, इस पर खास बातचीत की है हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह से।
पंचायत चुनाव को लेकर आज अधिकारियों की बैठक हुई। इस बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा की गई और अधिकारियों को क्या निर्देश दिए गए, इस मेरे साथ हैं राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह। इनसे जानते हैं कि आज की बैठक में अधिकारियों को क्या निर्देश दिए गए हैं।
धन्यवाद अनिल जी। आज की बैठक की ये जो सामान्य प्रक्रिया है कि चुनाव के समय जो जो भी हमें आवश्यकताएँ होती हैं मटेरियल की, और ख़ासतौर पे जो पंचों के लिए बैलेट पेपर प्रिंट होना है, क्योंकि पंचों के चुनाव बैलेट पेपर से होने हैं, उसको लेके थी, क्योंकि समय इस बार कम रहेगा, एक ही फेज़ में चुनाव होने की संभावना है, तो ताकि लोगों का समय ज़ाया ना हो और प्रशासन को भी ज़्यादा दिक्कतें नहीं आए, तो उसके बारे में ये बैठक हमने अधिकारियों से की और उसमें उनको यही कहा गया कि भाई अपना इंतज़ाम पहले से रखें ताकि उस समय कोई अफरा तफरी का माहौल ना हो।
सर, जो पंचायत चुनाव हो रहे हैं ये ईवीएम के माध्यम से होंगे या बैलेट पेपर के माध्यम से होंगे?
अभी जो प्रस्तावित है जिला परिषद के वार्ड मेंबर्स, पंचायत समिति के वार्ड मेंबर्स, सरपंच, इनके चुनाव ईवीएम्स के माध्यम से होंगे। पंचों की चूँकि तादाद काफ़ी ज़्यादा रहती है, वो उनके मल्टी पोस्ट की ईवीएम्स हमारे पास नहीं है, उनके चुनाव बैलेट पेपर से होंगे।
सर, आपने उपायुक्तों से कोई बैठक की है और कोई उपायुक्तों को निर्देश भी दिए हैं पंचायत चुनाव को लेकर?
अभी उपायुक्तों से एज सच कोई औपचारिक बैठक नहीं हुई है, अलग से हर एक उपायुक्त से संबंधित कार्य समय के बारे में बात होती रहती है, लेकिन पत्राचार चलता रहता है और सब उनको जो प्रायर जो पहले से तैयारियां करनी होती है चुनाव के लिए, उन करने के लिए लिखा गया है। जब एक बार चुनाव का शेड्यूल प्रोग्राम जारी करेंगे तो उसके बाद उपायुक्तों से भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक करेंगे।
ये थे मेरे साथ राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह। इन्होंने बताया कि आज पंचायत चुनाव को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक हुई है। वहीं इन्होंने बताया कि एक ही चरण में पंचायत चुनाव करवाए जाएँगे। अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।